संजरा है क्योंकि महले में रहता है तमाम जो लोग यहां पर रहते हैं कैसा आदमी था जैसा कि हम लोग यहां लोकल एस बिंग लोकल हम लोग जानते हैं उसके अबाउट में कि वह फर्स्ट फॉल कैरेक्टर लेस है फ्रॉड है देन चीटर भी है ठीक है और मतलब ड्रंकर भ लेस है क्या महिलाओं जो यहां से गुजरती थी गली मौले से उनके साथ भी छेड़खानी किया करता था ने एक दो बार इस तरगा घट्टा घट्ट संजराय को लेकर काफी सारी बाते इन दिनों कही जा रही है इन्वेस्टिकेशन में बहुत कुछ चीज़े निकल रही है हिंसक प्रविति का था पॉन वीडियो उसके फोन से मिले लेकिन संजराय कैसा आदमी था कैसा इंसान था यह जानने के लिए हम उसी जगा पहुचे है जहां पर संजराय रहता है वहां पर हमें उनके परिचित बोल लीजे दोज बोल लीजे को क्योंकि उनके महले के रहने वाले शक्स हैं वो हमें मिले है उनसे है बात करेंगे मैं आपसे यह जानना चाह रहा हूँ कि किस सरीके का आदमी था संजराय क्योंकि महले में रहता है तमाम जो लोग यहां पर रहते हैं कैसा आदमी था जैसा कि हम लोग यहां local as being local हम लोग जानते हैं उसके about में कि वो first of all character less है फ्रॉड है देन चीटर भी है ठीक है और मतलब ड्रंकर भी है और काफी लोगों को चीट भी क्या है और सेक्स के प्रति बहुत ही addiction रहता था और eager भी रहता था तो आपने बताये कि वो characterless है क्या महिलाओं जो यहां से गुजरती थी गली मौले से उनके साथ भी छेड़खानी किया करता था ने एक दो बार इस तरह का घटना घटना तो इसके लिए यहां पे लोकल पनिश्मेंट मिल गया इस तरह का बारदात हुआ था तो उसको पनिश्मेंट भी मिला था अक्सर शराब के नशे में रहता है अक्सर मतलब एक बॉटल खतम हो जाए यदि उसके पास पैसा है तो वो सेकेंड बॉटल भी आएगा अब उसको पीए लगातार नशे में रहता है पुलिस में काम करता है क्या लोकल लोगों को क्या बोलता है क्योंकि पुलिस सो कहते हैं हुमारे साथ था ने से वालेंटियर था यहां प मतलब ना उसके पास information है ना rights है बट फिर भी वो जो काम कर सकता था वो अच्छा अच्छा बंदा पोस्ट में रहने के बावजूर भी नहीं कर पाता था वो उसके अंदर गट्स भी बहुत है और superior power उसके पास था लेकिन जगरता था सबसे जगरता था मतलब बोल सकते हैं जगरता ही था और किसी से यदि वो बदला लेना चाहता था तो वो जगर के कर लेता था यदि कोई इसका सामने यदि वीक है और उसको चाहता है उस पर चढ़ाई कर पाता था कर लेता था आपने बताया sex addict है कैसे मतलब इसी तरीकी की गाली के लोच या किस त दक्का मार के लड़की को वाप लड़की जब तक बोले कि उससे पहले वो काउंटर में बोल देता कि अंदी हो गया है इस तरीके की हरकते वो गली महले में करता था धक्का देना हां अपना area से बाहर ही करता था या पर जो रैड लाइट एरिया है यह भी पता लगा कि कि रहता था था इसले तो मैंने सेक्स के प्रती एगर बताया यह रेड लाइट एरिया में जाना वह पसंद भी करता था और दूसरी बात की मतलब आदमी एक साधी करता है उसको बैलेंस नहीं कर पाता है या करता भी है तो उसको बैलेंस करने के बुड़ा कोसिश करता है कि एक से दो ना हूँ कोई आजमी सेकेंड ऑप्शन बोलके सेकेंड मैं वेडिंग रचाने का नहीं सोचता है जब तक फर्स्ट है तब फर्स्ट को वेल मेंटेन मतलब लॉंग लास्टिंग एवर करने के कोशिश करता पर इसके लिए तो मतलब साधी व्यार यह सब कोई मतलब करने के पहले जो आजमी का इंटेंशन होता है ना उस जैसा उसका इंटेंशन होता है तो वो जब पीने से प widow उसका मूड कर भब करता है तो वह बिट्ध लोग यह नेकरता तнव चंड पीता था ठाट निकरता था टॉर्च 내लब नेचर देता था नहीं, क्रुएल नेचर का है, ये चीज मैं बोल सकता हूँ, ठीक है, और ये सिगेट वाली वारदात मेरे को पता नहीं है, आस पड़ो, उसके लोगों में क्या है, संजे राय को लेकर लोग क्या सोचते हैं, कि गलत इंसान है, जगरता रहता है, जबसे नशे में रहता है, कि वह फ्रॉड भी है, और ये फेक, मतलब रेपो मेंटेन करता है, फ्लुएंट मतलब रेड लाइट एरिया में जाना, आयाशी करना, नशे में गुमना, गाली गलोच करना, ये रोज का था उसका, रोज का नहीं बल सकता है, पर वो अक्सर जाय करता था, तो संजर,